संख्या फ्रेम के साथ संख्याओं को जोड़ना। आज हम बच्चों को संख्या फ्रेम की मदद से संख्याओं को जोड़ने के लिए एक छोटा सा कार्य करवाएंगे। संख्या फ्रेम बच्चों को संख्याओं को देखने, समझने और अधिक मज़ेदार तरीके से गिनने में मदद करेंगे। इस कार्य के लिए हमें कॉपी, पेंसिल, स्केल और दो अलग-अलग दाल या अन्य मसालों के दाने की आवश्यकता होगी। पहले हम संख्या फ्रेम बनाएंगे। मैं दिखाती हूँ कैसे। उसके लिए अपने कॉपी में पेंसिल और स्केल की सहायता से दस डिब्बे बनाएं, कुछ इस तरह। हमने कितने डिब्बे बनाए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। अब हम दो अलग-अलग बीजों या मसालों के दाने की मदद से बच्चों को संख्याओं को जोड़ना सिखाएंगे। मैंने यहाँ राजमा के बीज और इलायची का इस्तेमाल किया है। पहले प्रश्न में हमें दो और तीन को जोड़ना है। पहली संख्या है दो, तो हम दो राजमा के बीज संख्या फ्रेम में रखेंगे। एक, दो। दूसरा नंबर है तीन, तो हम तीन इलायची के दाने रखेंगे। एक, दो, तीन। अब जोड़ते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो दो और तीन को जोड़कर बनता है पाँच, तो मैं यहाँ लिखूंगी पाँच। दूसरे प्रश्न में हमें छः और दो को जोड़ना है। पहली संख्या है छः, तो हम छः राजमा बीज संख्या फ्रेम में रखेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब दूसरा नंबर है दो, तो हम दो इलायची के दाने रखेंगे। एक, दो। अब हम इसे जोड़ते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो छः और दो को जोड़कर मिलता है आठ। तो मैं यहाँ लिखूंगी आठ। अब बच्चों से कहिए कि वे प्रत्येक प्रश्न का उत्तर बीज और फ्रेम का उपयोग करके गिने और फिर सही उत्तर लिखें। कार्य को पूरा करने के बाद बच्चों की कॉपी की तस्वीर लेकर हमें व्हाट्सएप ग्रुप पर भेज दीजिए।